तो चलिए आज बात करते हैं geostationary satellite के बारे में। जियो का मतलब होता है धरती यानी कि अर्थ, और स्टेशनरी का मतलब होता है रेस्ट में। तो एक ऐसा सैटेलाइट जो धरती के विद रिस्पेक्ट टू हमेशा आपको स्टेशनरी नजर आए, उसको बोलेंगे geostationary satellite. A satellite that appears to be at a fixed position in the sky to an observer on earth is called a geostationary satellite. इसका क्या मतलब है? देखिए, आप ये जानते हैं कि मान लीजिए ये आपके पास अर्थ है, सपोज कीजिए, तो अर्थ जो है वो अपनी एक्सिस पर फिक्स नहीं है, बल्कि वो वेस्ट से लेकर के ईस्ट की तरफ कुछ इस तरीके से घूमती रहती है। तो अगर अर्थ के सरफेस पर कोई ऑब्जर्वर है और उसे ये लगे कि यहाँ आसमान में कोई सैटेलाइट है, तो आप खुद देखिएगा कि अगर अर्थ घूमती है और ये सैटेलाइट ना घूमे, अपनी ही जगह पर रहे, तो कुछ देर के बाद ऑब्जर्वर को ये सैटेलाइट नजर आना बंद हो जाएगा। इसीलिए आप ये देखिए कि मान लीजिए मैं कहता हूं कि यहाँ ये जो ब्लू डॉट आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर है ऑब्जर्वर, और यहाँ जहाँ पेन की निब है यहाँ सैटेलाइट है। तो जैसे जैसे आपका ऑब्जर्वर घूमेगा अर्थ पर, क्योंकि अर्थ घूमती है, तो सैटेलाइट को भी अर्थ के साथ साथ ही घूमना पड़ेगा, ताकि हर बार सैटेलाइट ऑब्जर्वर के कहाँ रहे, सामने रहे। और इसीलिए अर्थ पर जो ऑब्जर्वर है उसको ये लगेगा कि जैसे ये सैटेलाइट कहाँ है, रेस्ट पर है। ठीक है, लेकिन ये हम जानते हैं कि क्योंकि अर्थ घूमती है इसीलिए सैटेलाइट को भी उसके चारों तरफ घूमना पड़ेगा, ताकि जहां-जहां ऑब्जर्वर की पोजीशन हो वहां-वहां सैटेलाइट भी उसको नजर आता रहे। और हम ये जानते हैं कि अर्थ अपनी एक्सिस पर एक चक्कर लगभग 24 घंटों में पूरा करती है। तो इसका यह भी मतलब हुआ कि उस सैटेलाइट का भी टाइम पीरियड कितना होना चाहिए, 24 घंटे ही होना चाहिए। यानी कि अर्थ के चारों तरफ जो उसका ऑर्बिट है, उस ऑर्बिट में उसको पूरा एक चक्कर कितनी देर में कंप्लीट करना पड़ेगा, 24 घंटे में कंप्लीट करना पड़ेगा। आप ये देखिए, ये अर्थ है और अर्थ के अंदर ये डॉटेड जो आपको एक प्लेन सा नजर आ रहा है, इसको बोलते हैं इक्वेटोरियल प्लेन। और इस इक्वेटोरियल प्लेन के अंदर ही आपको एक ये जो बाहर की तरफ ऑर्बिट नजर आ रहा है, ये बेसिकली अर्थ के चारों तरफ इक्वेटोरियल प्लेन के अलोंग या उसके पैरेलल का ऑर्बिट है और इसी ऑर्बिट में कौन रिवॉल्व करेगा? geostationary satellite रिवॉल्व करेगा। तो जो geostationary satellite है वो इसीलिए स्टेशनरी नजर आता है, क्यों? क्योंकि उसका टाइम पीरियड अर्थ के टाइम पीरियड के बराबर होता है और वो इक्वेटोरियल ऑर्बिट के अंदर अर्थ के चारों तरफ अपने ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है। ये जो है ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ, ये डायरेक्शंस हैं और हमें पता है कि क्योंकि अर्थ वेस्ट से लेकर के ईस्ट की तरफ घूमती है अपनी एक्सिस पर, इसीलिए इस इक्वेटोरियल ऑर्बिट के अंदर geostationary satellite को भी वेस्ट से कहां घूमना पड़ेगा? ईस्ट में घूमना पड़ेगा और उसका टाइम पीरियड कितना होगा? 24 24 आवर्स अप्रोक्सीमेटली। अब हम ये देखेंगे कि जो ऑर्बिटल स्पीड है geostationary satellite की वो इतनी कैसे है और जो हाइट है geostationary satellite की अर्थ के सरफेस से अबव वो इतनी कैसे आई। इसके लिए हमें थोड़ा सा मैथमेटिक्स करना पड़ेगा। देखिए, सबसे पहले आप ये चीज़ यहाँ देखिएगा कि हमारे पास एक फॉर्मूला है, स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। और आप अगर यहाँ ध्यान से देखें, ये छोटे वाला सर्कल आप मानिए अर्थ है जिसकी रेडियस है कैपिटल आर, और ये जो डॉट आपको नजर आ रहा है इस बड़े वाले सर्कल में, ये dot basically geostationary satellite है जो अर्थ के सरफेस से एच हाइट ऊपर अपने ऑर्बिट में क्या कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है। और अगर इस ऑर्बिट में रिवॉल्व करते वक्त मान लीजिए इसकी ऑर्बिटल स्पीड है वी ओ, तो स्पीड की जगह मैंने पुट कर दिया वी ओ, और आप ये देखिए डिस्टेंस, तो आप एक बात देखिए, यहां से लेकर के अगर ये सैटेलाइट वापस यहीं पर आ जाए तो इसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, बड़े सर्कल के सरकमफेरेंस के बराबर। और सरकमफेरेंस का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, तो यहां पर जो रेडियस है वो हो जाएगी कैपिटल आर प्लस एच। इसीलिए डिस्टेंस की जगह मैंने यहां पर यह सरकमफेरेंस का फॉर्मूला लिख दिया। और टाइम का मतलब है कि जिस पॉइंट से वो चला था वहीं पर वो वापस आ गया, तो नेचुरली उसने एक चक्कर पूरा कर लिया, और एक चक्कर पूरा करने में जो भी वो टाइम लेगा वो कहलाता है टाइम पीरियड। और time period geostationary satellite का कितना होना चाहिए, 24 आवर्स, जो कि हमने कैपिटल टी से डिनोट किया है, तो यहां पर मैंने लिख दिया कैपिटल टी। तो इस फॉर्मूले से हम बेसिकली यहां आ गए।
उसके बाद हमने जो पिछले वीडियो लेक्चर में ऑर्बिटल वेलोसिटी का या कह लीजिए ऑर्बिटल स्पीड का जो फॉर्मूला डिराइव किया था वो मैंने यहाँ रख दिया और इक्वल टू का निशान ये रहा और ये चीज़ आपकी यहाँ आ गई। उसके बाद दोनों तरफ जब आप स्क्वायर कर देंगे तो आपको ये मिलेगा और यहाँ से जब आप टी के लिए सॉल्व करेंगे तो टी का आपके पास एक्सप्रेशन जो है वो ये आ जाएगा। ये बड़ा आसान सा मैथमेटिक्स है, आप बड़े आराम से कर सकते हैं। उसके बाद क्योंकि हमें पता है कि स्मॉल जी का ये फॉर्मूला होता है तो इस फॉर्मूले से कैपिटल जी इंटू एम की जो वैल्यू है वो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाएगी और यहाँ वो वैल्यू हम small g into capital R square लिख देंगे, जैसा कि आपको यहाँ नजर आ रहा है। और जब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो आपके पास टाइम पीरियड का फॉर्मूला ये आ जाएगा और इसी को जब आप एच के लिए सॉल्व करेंगे, जो कि आप कर लेंगे मैथमेटिकली, तो एच का फॉर्मूला आपके पास ये आ जाएगा। अब देखिएगा, small g 9.8, capital R radius of earth चौंसठ सौ किलोमीटर, लेकिन आपको उसको किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, एसआई यूनिट के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा। और टी, टी का मतलब है टाइम पीरियड, तो वो है आपका 24 आवर्स, उसको भी आपको सेकंड्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर आप इस फॉर्मूले के अंदर हर एक चीज एसआई यूनिट में रखेंगे तभी आपको एच किसमें मिलेगा, एसआई यूनिट्स के अंदर मिलेगा। तो आप जब अपने तरीके से इसको सोल्व कर लेंगे और लास्ट में जो एच आपके पास मीटर्स में आएगा उसको जब आप किलोमीटर्स में कन्वर्ट कर लेंगे तो आप ये देखिएगा कि जो एच की अप्रोक्सीमेटली वैल्यू आएगी वो आएगी छत्तीस हजार किलोमीटर। यानी जो geostationary satellite है वो अर्थ के सरफेस से लगभग लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई के ऑर्बिट में होता है। ठीक है, ये तो आपको पता ही है कि वो इक्वेटोरियल ऑर्बिट के अंदर चक्कर लगाता है अर्थ के चारों तरफ, लेकिन उसकी ऊंचाई अर्थ के सरफेस से कितनी होती है, छत्तीस हजार, थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर अप्रोक्सीमेटली होती है। तो ये जो हाइट ऑफ geostationary satellite है ये हमने बेसिकली इस मैथमेटिक्स से हम यहाँ पर पहुँचे और इस फॉर्मूले के अंदर सब वैल्यूज पुट की और उसको बाद में हमने जब किलोमीटर के अंदर कन्वर्ट किया तो इतना किलोमीटर हमें हाइट geostationary satellite की above the surface of earth मिल जाएगी। उसके बाद ऑर्बिटल स्पीड जो geostationary satellite की है वो ये कैसे आई, देखिए ये जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है इसके अंदर आप पाई की जगह पाई की वैल्यू पुट कर दीजिए, कैपिटल आर की जगह कैपिटल आर की वैल्यू पुट कर दीजिए, और एच का मतलब है geostationary satellite की हाइट जो कि छत्तीस हजार किलोमीटर है वो पुट कीजिए। और जब आप यहाँ से आ, क्या नाम है ये कैपिटल टी की वैल्यू जब आप पुट करेंगे ट्वेंटी फोर आवर्स, ठीक है, वो यहाँ पुट करेंगे तो आपके पास ये ऑर्बिटल वेलोसिटी की एक वैल्यू आ जाएगी। देखिए सबसे पहली चीज तो ये है कि इस फॉर्मूले के अंदर आप हर एक चीज एसआई यूनिट में पुट करेंगे और उसके बाद जो आपके पास वी नॉट की वैल्यू आएगी, आप चाहें तो उसको एसआई में रख सकते हैं, लेकिन मैंने उसको किस में कन्वर्ट कर लिया है, किलोमीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लिया है। हालांकि यहां से तो वैल्यू हमारे पास मीटर पर सेकंड में आएगी, लेकिन मैंने उसको किलोमीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लिया है और वो वैल्यू मेरे पास आई है अप्रोक्सीमेटली 3.1 किलोमीटर पर सेकंड। तो इसका मतलब है कि अर्थ के चारों तरफ ये जो ऑर्बिट आपके geostationary satellite का बना हुआ है, इस ऑर्बिट में वो geostationary satellite 3.1 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ता है और उसकी हाइट अर्थ के सरफेस से अप्रोक्सीमेटली कितनी होती है, 36,000 किलोमीटर। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट था geostationary satellite का। आपको जैसा कि समझ में आ भी गया होगा कि एक ऐसा सैटेलाइट जो जियो के रिस्पेक्ट में, अर्थ के रिस्पेक्ट में स्टेशनरी नजर आए, उसको हम बोलते हैं geostationary satellite. उसका टाइम पीरियड भी अर्थ के बराबर होगा, उसकी ऑर्बिटल वेलोसिटी इतनी होगी, हाइट उसकी अर्थ के सरफेस से इतनी होगी, और ये सब चीजें हम इस मैथमेटिक्स के द्वारा कर पाए हैं।